अस्सलाम वालेकुम। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल, तो क्लेविकल सॉरी humerus के हमारे bony features हो गए थे और आज हमने इसके मसल अटैचमेंट करनी है, ठीक है। तो फिर शुरू करते हैं। टोटल इसमें सतारह मसल अटैच होते हैं, ठीक है, जिनमें से नाइन मसल्स ऐसे हैं जिनकी इंसर्शन हो रही है और एट मसल्स ऐसे हैं जिनकी ओरिजिन हो रही है। सबसे पहले हम लोग आते हैं ग्रेटर ट्यूबरकल पर। ग्रेटर ट्यूबरकल जैसा कि आपको पता ही ये है, इसके ऊपर जो मसल्स अटैचमेंट है वो हम पढ़ने लगे हैं। सबसे पहले उन्होंने बताया सुप्रास्पाइनेटस कहाँ पे अटैच है, अपर पार्ट। मैंने बताया था ना कि ये जो ग्रेटर ट्यूबरकल है इसके तीन पार्ट होते हैं, एक अपर पार्ट होता है, एक मिडिल पार्ट, एक लोअर पार्ट। ठीक हो गया। अपर पार्ट के ऊपर आप लोग देखें सुप्रास्पाइनेटस, सुप्रास्पाइनेटस, मिडिल पार्ट के ऊपर देखें इंफ्रास्पाइनेटस और टीरिस माइनर लोअर पार्ट पे। क्लियर हो गए। लेसर ट्यूबरकल, ये जो इसके साथ लेसर ट्यूबरकल है, इनके दरमियान में इंटरट्यूबरकल सल्कस है। लेसर ट्यूबरकल के ऊपर कौन सा है, सब स्कैपुलरिस मसल, इसके ऊपर सब स्कैपुलरिस मसल अटैच होता है, ठीक है। और इस इन मसल्स की ओरिजिन हो रही है, मैं आपको पहले बता दूं, ये जो मैंने ब्लू कलर में लिखी है इनकी इनकी सबकी इंसर्शन हो रही है, सॉरी, और जो मैंने ये रेड लिखी है इन सब की ओरिजिन हो रही है, क्योंकि आप लोग बीड़ी पे या अक्सर आप लोग देखें ना तो उन पर जो रेड कलर से मसल लिखे हुए हैं उनकी ओरिजिन हो रही है और जो ब्लू से लिखे हैं उनकी इंसर्शन हो रही है, इसलिए मैंने भी वही सेम पैटर्न यूज़ किया है। नेक्स्ट उन्होंने कहा है कि ये जो चार मसल्स अभी उन्होंने बताए हैं ग्रेटर ट्यूबरकल और लेसर ट्यूबरकल के ऊपर जो अटैच हैं जिनकी इंसर्शन हो रही है वो सारे रोटेटर कफ मसल्स होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखो आप लोग लेटरली, यानी कि जो इसके लेटरल बॉर्डर के ऊपर मसल अटैच होंगे सारी लेटरल साइड पे, पहले लेटरल करेंगे फिर उसके बाद वो मिडल बताएंगे, ठीक है। पहले लेटरल कर लेते हैं। उन्होंने कहा है एनकोनियस मसल पहला है। आप लोग देखो ये लिखा हुआ है रेड में, इसका मतलब क्या हुआ कि इसकी ओरिजिन हो रही है कहाँ से, लेटरल एपिकोंडाइल। आपको मैंने दो बताए थे ना, ये लेटरल एपिकोंडाइल जो स्मॉल है और लार्ज मीडियल एपिकोंडाइल। उन्होंने कहा लेटरल एपिकोंडाइल की पोस्टीरियर सरफेस पे, ये एंटीरियर सरफेस है क्योंकि ये एंटीरियर बॉर्डर है, पोस्टीरियर सरफेस कौन सी है, ये ली, और यहाँ पे जाके पोस्टीरियर सरफेस पे लेटरल एपिकोंडाइल की पोस्टीरियर सरफेस पे एनकोनियस मसल अटैच है, ठीक हो गया, लेटरल साइड पे। नेक्स्ट कौन सा है, ब्रेकियोरेडियलिस। उन्होंने कहाँ पे कहा है लेटरल सुप्राकोंडाइलर रिज। मैंने आपको बताया था ना लेटरल एपिकोंडाइल से थोड़ा सा अब अगर आप ऊपर जाएं तो लेटरल सुप्राकोंडाइलर रिज है, ठीक है। उन्होंने कहा है इसके upper one sorry two third, upper two third के ऊपर कौन सा मसल अटैच है, ब्रेको ब्रेकियोरेडियलिस। नेक्स्ट कौन सा है, extensor carpi radialis longus muscle, इसकी भी ओरिजिन हो रही है और इसकी भी लेटरल सुप्राकोंडाइलर रिज से हो रही है, लेकिन जो ब्रेकियोरेडियलिस था इसका अपर टू थर्ड था, ठीक है, लेटरल सुप्राकोंडाइलर रिज, और एक्सटेंसर कार्पी रेडियलिस कहाँ पे है, लोअर वन थर्ड, वो अपर टू थर्ड ये वन लोअर वन थर्ड, ठीक हो गया। नेक्स्ट कौन सा है, common extensor origin muscle, common extensor origin muscle, और इसको सुपरफिशियल एक्सटेंसर मसल भी कहते हैं।
ये कहाँ से हो रहा है? लेटरल एपिकोंडाइल की एंटीरियर सरफेस, लेटरल एपिकोंडाइल की पोस्टीरियर सरफेस पे एनकोनियस था हमारे पास, लेटरल एपिकोंडाइल की एंटीरियर सरफेस पे कॉमन एक्सटेंसर ओरिजिन मसल। ठीक हो गया, ये मसल हो गए हमारे लेटरल साइड के। अब नेक्स्ट हमने करना है मीडियल साइड के, ये सारी मीडियल साइड इसमें आ जाएगी। उन्होंने पहला मसल कौन सा बताया? Pronator teres. Pronator teres medial supracondylar ridge lower one third. ये मीडियल एपिकोंडाइल, मीडियल एपिकोंडाइल के ऊपर मीडियल सुप्राकोंडाइलर रिज और इसके लोअर वन थर्ड पे, यानी कि यहाँ पे जाके ये मसल अटैच होगा लोअर वन थर्ड। ये अपर टू थर्ड इसका भी, ये lower one third. Lower one third पे कौन सा है? Medial supracondylar ridge. Next muscle हम लोग देखते हैं कौन सा है, इसका कॉमन फ्लेक्सर ओरिजिन। उसका कौन सा था? कॉमन एक्सटेंसर, और इसका कॉमन फ्लेक्सर। इसको भी हम सुपरफिशियल, उसको सुपरफिशियल एक्सटेंसर मसल कहते थे, इसको हम सुपरफिशियल फ्लेक्सर मसल भी कहते हैं। ये कहाँ पे है? मीडियल एपिकोंडाइल की एंटीरियर सरफेस पे। आप लोग देखो ये एंटीरियर सरफेस है मीडियल एपिकोंडाइल पे, ये लार्ज है ना, सारी बात है, ये फिर मीडियल एपिकोंडाइल हो गया, और ये इसकी एंटीरियर सरफेस है। यहाँ पे कौन सा मसल अटैच होगा? कॉमन फ्लेक्सर की फ्लेक्सर ओरिजिन मसल। नेक्स्ट क्या है? इंटरट्यूबरकल सल्कस। आपको पता है इंटरट्यूबरकल सल्कस दो ट्यूबरकल के दरमियान, ग्रेटर ट्यूबरकल लेसर ट्यूबरकल के दरमियान। पहला मसला आप लोग देखो उन्होंने कौन सा बताया? पेक्टोरलिस मेजर। इसका lateral lip, pectoralis major lateral lip पे जाके अटैच है ग्रेटर ट्यूबरकल, इंटरट्यूबरकल सल्कस के, sorry pectoralis major lateral lip of intertubercle sulcus, sulcus पे जाके अटैच है, और teres major medial lip of intertubercle sulcus पे जाके अटैच है, और लेटिसिमस डोरसाई फ्लोर पे। आपको मैंने बताया था ना इसका एक फ्लोर भी होता है, इंटरट्यूबरकल सल्कस का फ्लोर होता है एक। ठीक हो गया, यानी कि इसके लेट, ये लेटरल लिप था जो कि ग्रेटर ट्यूबरकल बना रहा था, ये मीडियल लिप था जो कि लेसर ट्यूबरकल बना रहा था, और ये इसका फ्लोर था इंटरट्यूबरकल सल्कस का। Greater lip, sorry greater tubercle जो इसका लेटरल लिप बना रहा था, इस लेटरल लिप के ऊपर कौन सा मसल अटैच है? Pectoralis major muscle lateral lip. Teres major उन्होंने कहा मीडियल लिप, ये मीडियल लिप हो गया, यहाँ पे टीरिस मेजर हो गया, और लैटिसिमस डोरसाई इसके फ्लोर पे। इन मसल्स को याद करने का आसान जो फार्मूला है ना वो है lady between two majors. L से क्या हो गया? लैटिसिमस डोरसाई, लेडी से आप लोग याद रखें लैटिसिमस डोरसाई, और टू मेजर्स कौन से हैं? पेक्टोरलिस मेजर और टीरिस मेजर। बस ये इनको याद रखने का तरीका है ये इंटरट्यूबरकल सल्कस के मसल्स को। ठीक है, लेडी बिटवीन टू मेजर, आपने ये पॉइंट याद रखना है, lady between two major, lady से लैटिसिमस डोरसाई, और टू मेजर्स कौन से हैं? पेक्टोरलिस मेजर और टीरिस मेजर। बात खत्म।
नेक्स्ट मसल आप लोग देखो coracobrachialis, middle of middle border. ये देखो ये क्या है, हेड है, मैंने आपको बताया था ये कौन सी साइड पे होता है, मीडियल साइड पे। हेड मीडियल साइड पे होगा और ये मीडियल बॉर्डर है। उन्होंने कहा है मिडल ऑफ मिडल बॉर्डर, इसका मिड कर लो, मिडल, ये मिडल बॉर्डर है सारा, इसका मिड कर लो। यहाँ पे, यहाँ पे जाकर कौन सा मसल अटैच है, कोराकोब्रैकियलिस। बस ये चीज़ आपने याद रखनी है, middle of medial border. Brachialis अगर आप लोग देखें एंटीरो लेटरल और एंटीरो मीडियल सरफेस पे उन्होंने कहा कौन सा मसल अटैच है, ब्रेकियलिस। अब आप लोगों को मैंने बताया था कि ये हमारे पास सारा एंटीरियर बॉर्डर है, ये हमारे पास मीडियल बॉर्डर है जिसकी अभी हम मसल अटैचमेंट करके आए हैं, और ये लेटरल बॉर्डर है जिसकी हमने मसल अटैचमेंट की है। अब एंटीरियर बॉर्डर और मीडियल बॉर्डर के दरमियान में जो सरफेस है उसको हम कहते हैं एंटीरो मीडियल, और एंटीरियर बॉर्डर और लेटरल के दरमियान में जो सरफेस है उसको हम एंटीरो लेटरल कहते हैं, ठीक है। उन्होंने कहा जो ब्रैकियलिस है ना, ये एंटीरो मीडियल और एंटीरो लेटरल के दरमियान में जो सरफेस है इस पर अटैच है, यानी कि ये एंटीरो मीडियल हो गया और ये एंटीरो लेटरल सारी सरफेस पे कौन सा मसल अटैच होगा, ये ऊपर वाली जितनी भी आपको सरफेस नज़र आ रही है सारी, इस पर ब्रेकियलिस मसल अटैच है, ठीक है। डेल्टाइड मसल आपको पता है डेल्टाइड ट्यूबरोसिटी होती है, उस पर जाके अटैच है। ये देखो आप लोग लेटरल बॉर्डर के ऊपर एक डेल्टाइड ट्यूबरोसिटी होती है एंटीरो लेटरल सरफेस पे, सच एंटीरो लेटरल सरफेस के ऊपर एक ट्यूबरोसिटी होती है डेल्टाइड, वहाँ पे डेल्टाइड मसल अटैच है। ट्राइसेप्स, ट्राइसेप्स का ये जो लॉन्ग हेड लिखा है ना, ये तो इंफ्राग्लिनॉइड ट्यूबरकल ऑफ स्कैपुला पे अटैच है। ये जो नेक्स्ट आपको नज़र आ रहा है ना, एक आपको नज़र आ रहा है लेटरल हेड, एक मीडियल हेड। ये जो लेटरल हेड है ना, ये ओब्लीक रिज होती है पोस्टीरियर सरफेस पे। आपको पता है कि humerus के पोस्टीरियर सरफेस पे एक रेडियल ग्रूव होती है जहाँ से रेडियल आर्टरी ने पास आउट होना होता है। उस रेडियल ग्रूव से ऊपर, उस रेडियल ग्रूव से ऊपर क्या है, ये हमारे पास लेटरल हेड है, ओब्लीक है, इस तरीके से लाइन लगी होगी इस तरीके से एक, और जो मीडियल हेड है वो रेडियल ग्रूव के नीचे अटैच है। बस जो लेटरल हेड है वो रेडियल ग्रूव के ऊपर, जो मीडियल हेड है वो रेडियल ग्रूव के नीचे अटैच है। ये पोस्टीरियर साइड पे रेडियल ग्रूव होती है। ये इसकी मसल अटैचमेंट थी। क्लिनिकल कोई इसके इतने ख़ास नहीं है और ना ही वो आपको करने की ज़रूरत है। इसमें जो इनका एक मेन क्लिनिकल है वो याद रखा, उन्होंने कहा है कि जब ह्यूमरस फ्रैक्चर होती है, टूटती है, तो इसका ये जो नीचे नीचे वाला पार्ट है ये बैकवर्ड हो जाता है, और ये जो ऊपर वाला सारा पार्ट है ये नीचे वाला सिर्फ इतना पार्ट यहाँ से टूटेगी अगर टूटेगी, यानी कि आप लोग ऐसे कह लो लोअर वन थर्ड से अगर टूटेगी तो इसका जो लोअर वन थर्ड है ये बैकवर्ड मूव हो जाएगा और बाकी सारी अपवर्ड मूव। बस ये इसका क्लिनिकल है मेन, ठीक है। बाकी इसके मसल अटैचमेंट हमारे हो गए हैं। वीडियो अगर पसंद आई हुई हो तो इसको लाइक कीजिएगा, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।